हेलो दोस्तों, नमस्कार। Exam Wisdom टीम की तरफ से आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है Akash Srivastava. तारीख है आज 5 नवंबर 2022 और हम बात कर रहे हैं The Hindu के editorial क्रक्स को सरल हिंदी व्याख्या के साथ समझने की। आज के सेशन में हम जिस editorial आर्टिकल को काफ़ी डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं वो रहेगा in Pakistan a state of war with much drama ahead. Pakistan में युद्ध की स्थिति, कई नाटकीय मोड़ अभी बाकी। जिस तरीके से Pakistan में नाजुक हालात बने हुए हैं, पूर्व प्रधानमंत्री इमरान खान पर जानलेवा हमला होता है और काफी ज्यादा ऊहापोह की स्थिति Pakistan की राजनीतिक गलियारों में देखने को मिल रही है। अब आगे क्या होगा काफी दिलचस्प है। कई सारे पहलुओं को इस आर्टिकल में डिस्कस किया गया है। दोस्तों अंत तक जरूर बने रहिएगा। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से और general knowledge point of view से आपको काफी कुछ जानने और समझने को मिलेगा। चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि क्वालिटी कंटेंट हम आप तक रेगुलरली लाते रहें। इसका फ्री pdf जो कि बाइलिंगुअल भाषा में उपलब्ध है आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। जो भी हिंदी अनुवाद है उसके लिए गूगल ट्रांसलेशन का इस्तेमाल हुआ है। ऐसे में शब्दार्थ और भावार्थ की भिन्नता को कमेंट बॉक्स में जरूर इंगित कीजिएगा। चलिए सेशन की शुरुआत करते हैं। In Pakistan a state of war with much drama ahead. Pakistan में युद्ध की स्थिति, कई नाटकीय मोड़ अभी बाकी हैं। With the military making it clear that when the state is in state of war, the people and the army tackle it together. Things have become far more complicated politically. सेना द्वारा यह स्पष्ट करने के साथ कि जब राज्य युद्ध की स्थिति में होता है तो लोग और सेना मिलकर इससे निपटते हैं। चीजें राजनीतिक रूप से कहीं अधिक जटिल हो गई है। आर्टिकल में बात हो रहा है जिस तरीके से अभी Pakistan के पूर्व प्रधानमंत्री इमरान खान पर जानलेवा हमला होता है और ऑपरेशन थिएटर में जहां पर उनका इलाज चल रहा है वहां से ही इमरान खान द्वारा इस हमले के पीछे वर्तमान प्रधानमंत्री shehbaz sharif जी का नाम आता है, गृह मंत्री और वरिष्ठ सेवारत कई मेजर जनरल जो आईएसआई के हैं उनका नाम इमरान खान द्वारा लिया जाता है कि इन सभी का हाथ है उन पर जो हमला होता है उसके पीछे। और एक काफी नाजुक स्थिति पैदा हो गई है। सीधे-सीधे सेना और इमरान खान आमने सामने, जो कि काफी लंबे समय से भी नजर आ रहे हैं, उस पे अब उम्मीद है इमरान खान और ज्यादा आक्रामक होते हुए दिखेंगे। अब शुरुआत हो रहा है अप्रैल में जिस तरीके से नो कॉन्फिडेंस मोशन लाया जाता है इमरान सरकार के खिलाफ और सत्ता से ये बाहर हो जाते हैं। और अभी कुछ ही समय पहले एक ऐतिहासिक अभूतपूर्व और दुर्लभ अवसर के रूप में देखने को तब मिलता है जब पहली बार Pakistan की सेना के डीजी आईएसआई और डीजी Inter service public relation ISPR एक लाइव ज्वाइंट प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं। बेसिकली ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस होता है, इसका उद्देश्य जो एलिगेशन लगातार इमरान खान द्वारा सेना पर लगाए जा रहे हैं, उनके जवाब के तौर पर ये प्रेस कॉन्फ्रेंस को बुलाई जाती है। और जो वर्तमान सेना प्रमुख जनरल कमर जावेद बाजवा, इनके खिलाफ एक पूरा कैंपेन इमरान खान द्वारा जो चलाया जा रहा था, बेसिकली उसके ही रिएक्शन में ये ज्वाइंट प्रेस कॉन्फ्रेंस होता है और डीजीआईएसआई द्वारा इसमें कहा जाता है कि आप रात में चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से मिलते हैं और दिन में उनको देशद्रोही कहते हैं। और आईएसआई के महानिदेशक यह भी खुलासा करते हैं कि जब नो कॉन्फिडेंस मोशन लाया जा रहा था इमरान सरकार के खिलाफ, तो उससे एक दिन, कुछ दिन पहले इमरान खान द्वारा मार्च में जनरल बाजवा से प्रयास किया जाता है स्थिति को संभाल लिया जाए और उनको एक ऑफर ये करते हैं कि उनके सर्विस पीरियड में अनलिमिटेड एक्सटेंशन कर देंगे उनके टेन्योर में, यदि जो नो कॉन्फिडेंस मोशन आ रहा है उसको रोक लिया जाता है। और डीजीआईएसआई इस बात को कहते हैं कि जब ये पेशकश इमरान खान द्वारा की जा रही थी तब उसके गवाह वो खुद भी थे। आगे वो ये भी कहते हैं कि अगर इमरान खान को जनरल बाजवा गद्दार लगते हैं तो उनके सामने ऐसा प्रस्ताव ही आखिर वो क्यों देते हैं। और अब जैसी स्थिति Pakistan में बनी है, ये ऐतिहासिक है, अभूतपूर्व है, कभी भी ऐसी स्थिति Pakistan के इतिहास में देखने को नहीं मिलती है जब इतने खुले तौर पर सेना प्रेस कॉन्फ्रेंस के द्वारा किसी नेता के विरुद्ध जो भी उस पर एलिगेशन लगाए जाते हैं उसके लिए वो सफाई देती नजर आती है। और अब मीडिया द्वारा ऐसी भी खबरें आती हैं कि जो जब चुनाव का परिणाम होता 2018 में जब इमरान सरकार सत्ता में आती है, तब बेसिकली उनको सत्ता में लाने के पीछे भी सेना का ही हाथ रहता है। और जिस तरीके से जब जॉइंट प्रेस कॉन्फ्रेंस होता है तो जो डॉन न्यूज़पेपर है, Pakistan का काफ़ी इंपॉर्टेंट अखबार है, वो एक काफ़ी इंपॉर्टेंट और बोल्ड editorial भी निकालता है, जिसमें लिखा जाता है कि काफ़ी आश्चर्यजनक है कि पीटीआई और सेना कितनी शानदार तरीके से जो स्तर है उनका गिर चुका है। और कोई भी संदेह नहीं है कि जो इस्टेब्लिशमेंट है, स्पेशली आईएसआई की बात हो रही है, जो पीटीआई को सत्ता में लाने में महत्वपूर्ण भूमिका उसके द्वारा निभाया गया है।
और आगे आर्टिकल में इस बात का भी जिक्र हो रहा है, जिस तरीके से जब जनरल बाजवा के एक्सटेंशन की बात आती है तो क्या सत्ता वाले और क्या विपक्ष वाले एक मत होकर सभी उनके जो टेन्योर है उसको एक्सटेंड कर दिया जाता है। हालांकि कुछ धार्मिक दल इसके खिलाफ मतदान जरूर करते हैं, पर वो नाकाफी हो जाता है। अब बात नवंबर 2021 से की जा रही है, जब परिस्थितियां बदलती हैं। उससे पहले इमरान सरकार बिल्कुल जिस तरीके से सेना नचा रही थी उस तरीके से वो नाच रहे होते हैं, किंतु नवंबर 2021 के बाद से चीज़ें बदलनी शुरू हो जाती हैं। इवन जब सेना में प्रमुख नियुक्तियों के बारे में भी बात होती है, जिसमें जनरल बाजवा का भी फ्यूचर शामिल होता है, जब जब इमरान खान के सामने जाता है तो उसमें काफ़ी डिफरेंसेस देखने को मिलते हैं। और इन्हीं डिफरेंसेस में आगे सेना अपना हाथ इमरान सरकार से खींच लेती है और ऐसा भी माना जाता है कि इसी डिफरेंसेस के बढ़ने के कारण से नो कॉन्फिडेंस मोशन लाया जाता है, जिससे कि जो इमरान सरकार है वो बाहर हो जाती है सत्ता से। किंतु जिस तरीके से सत्ता से बाहर होती है, Pakistan का जो आम जनता है उसका एक बहुत बड़ा तबका इमरान खान के लिए काफ़ी ज़्यादा संवेदनशील हो जाता है। इवन वो इतिहास में जो सबसे लोकप्रिय राजनेता रहे हैं उनमें इमरान खान का नाम अब शुमार हो चुका है। और ये लोकप्रियता जो अभी हाल में ही जो कई प्रांतों में जो चुनाव होते हैं उनमें इनकी जीत में नज़र आती है। स्पेशली पंजाब की बात कही जाए, जो सबसे बड़ा प्रांत है, वहाँ पर इमरान खान की पार्टी का सरकार बनता है और उपचुनाव में भी इनकी जो नेशनल असेंबली में आठ में से छः सीट पर पीटीआई द्वारा जीत दर्ज कर ली जाती है। आगे आर्टिकल में इस बात का जिक्र हो रहा है कि सबसे बड़ी विडंबना इस बात पर नजर आती है कि जिस सेना द्वारा इमरान खान सत्ता में लाए जाते हैं, अब वो उसी सेना के खिलाफ एंटी इस्टेब्लिशमेंट कैंपेन पूरा वो चला, चला चुके हैं और इसमें वो चैंपियन भी साबित हो रहे हैं। और जिस तरीके से अब आगे बात हो रही कि अभी वर्तमान में ये अपनी लोकप्रियता के बिल्कुल शिखर पे नजर आ रहे हैं, तो ऐसे में इमरान खान चाहते हैं कि चुनाव को जल्द करा लिया जाए। हालांकि जो सत्ता में पार्टी है वो ऐसा बिल्कुल नहीं चाह रही है। और आगे अब बात कही जा रही है जो प्रेस कॉन्फ्रेंस होता है वो इतनी असाधारण घटना थी और बिल्कुल जिस तरीके से सबसे बड़ा मीडिया हाउस Pakistan की बात करें जो जंग ग्रुप ऑफ न्यूज़पेपर है, वो इस प्रेस कॉन्फ्रेंस की आखिर ज़रूरत ही क्यों पड़ी। जब सेना के उच्च अधिकारियों से उसने पूछा तो उसमें जवाब जो आता है वो Pakistan के अंग्रेजी और उर्दू अखबारों में भी लिखा जाता है, आम लोगों तक भी ये जवाब पहुंचता है कि जो Pakistan पूरा एज अ स्टेट वो आज के समय में state of war में ढकेला जा चुका है, युद्ध की स्थिति बन चुकी है।
और एक ऐसा वातावरण है जबकि राज्य का जो अस्तित्व वो भी खतरे में पड़ रहा है। और जब राज्य युद्ध की स्थिति में होता है तो क्या लोग और क्या सेना सब मिलकर इससे निपटते हैं। और ऐसे में चाहे एक आम सैनिक हो या सबसे वरिष्ठ अधिकारी, सब कोई जंग के मैदान में प्रवेश कर जाता है। और आज के समय में इमरान खान और Pakistan की जो सेना है वो युद्ध की स्थिति में प्रवेश कर चुकी है। और जैसा कि हम सब जानते हैं कि जब युद्ध की बात होती है तो हम विनाश को नज़रअंदाज नहीं कर सकते, रक्तपात अंतर्निहित हो जाता है, वार्ता, शांति, आत्मसमर्पण सब कुछ देखने को मिल सकता है। और जिस तरीके से Pakistan की जो राजनीतिक स्थिति बन चुकी है, जो साफ तौर पर उद्घोषित एक युद्ध का मैदान सेना और इमरान खान के बीच में नजर आ रहा है, उसमें निश्चित तौर पर आने वाले भविष्य में कई नाटकीय मोड़ अभी और देखने को मिलेंगे। आज के हिंदू के आर्टिकल में इतना ही। अंत तक बने रहने के लिए धन्यवाद।